Good evening. आज हम स्टार्ट करेंगे सिक्स चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री और इसमें हम six point one exercise complete करेंगे। और इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करने के साथ मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगा जो इस पूरे चैप्टर का बेस है, यानी कि सिमिलर फिगर्स के बारे में। और ये जो पूरा चैप्टर है ना, वो एक्चुअली सिमिलैरिटी के ऊपर ही बेस्ड है। जैसे आपने नाइन्थ क्लास में कॉन्ग्रुएंट Triangle के बारे में पढ़ा था, अब हम पढ़ेंगे सिमिलर Triangles के बारे में। और यहाँ से अपनी स्टार्टिंग हो जाएगी कि सिमिलर फिगर्स क्या होती है, सिमिलर Triangle क्या होती है। आज के लेक्चर में ये सारा बेस मैं आपका क्लियर कर दूंगा। फिर सिक्स पॉइंट टू एक्सरसाइज से जो क्वेश्चन आएंगे इसके ऊपर बेस्ड, वो आपको आसान लगेंगे। तो देखो, पहले मैं आपको चीज़ें बताता हूँ क्या कॉन्ग्रुएंट फिगर्स के बारे में। ये नाइन्थ क्लास के अंदर आपने पढ़ा होगा, मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ कॉन्ग्रुएंट क्या होती है फिगर्स, और फिर हम पढ़ेंगे सिमिलर क्या होती है। कॉन्ग्रुएंट फिगर्स का मतलब आप ये समझ लो, एक सिंपल सी बात, दो बिल्कुल एक जैसी फिगर्स, दो बिल्कुल एक जैसी फिगर्स, यानी कि मैं एक सिंपल लैंग्वेज के अंदर बात करूं, छोटे बिल्कुल छोटे बच्चे को समझाना हो तो उसको ये बता दो, बिल्कुल एक जैसी, यानी कि कुछ भी फर्क ना हो दोनों फिगर्स में, उनको क्या कहेंगे, कॉन्ग्रुएंट कहेंगे। जैसे मान लो एक बच्चे ने एक सर्कल बना दिया थ्री सेंटीमीटर की रेडियस का, ठीक है, थ्री सेंटीमीटर की रेडियस का ये सर्कल बना दिया। अब दूसरा बच्चा आया, उसने भी थ्री सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल बना दिया। तो आप ये कहोगे सर ये दो सर्कल जो है ना वो बिल्कुल एक जैसे है। एक जैसे क्यों है? अगर आप इन सर्कल को इनकी बाउंड्री से कट करके एक सर्कल को दूसरे सर्कल के ऊपर रख दोगे ना, तो पता ही नहीं लगेगा कि ये सर्कल दो है या एक है, यानी कि दोनों सर्कल एक दूसरे को पूरी तरह से कवर करके देखेंगे। अगर हम पलट के देखेंगे तो हमारे को पहले वाला सर्कल नहीं दिखाई देगा, फिर हम पलटेंगे तो हमारे को दूसरे वाला सर्कल नहीं दिखाई देगा, यानी कि बिल्कुल दोनों सर्कल एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगे। कब आएंगे ये? जब इसकी रेडियस और इस सर्कल की रेडियस दोनों क्या हो, बिल्कुल एक जैसी हो। लेकिन अगर दोनों की रेडियस अलग अलग होगी तो देखो एक सर्कल छोटे वाले को तो बड़े वाला ढक लेगा, लेकिन बड़े वाले सर्कल को छोटा सर्कल कवर नहीं कर पाएगा। अगर बड़ा सर्कल हम नीचे रख देंगे, छोटा उसके ऊपर रखेंगे, तो वो दिखाई देगा कि नीचे भी एक सर्कल और है, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंट का मतलब क्या होता है, बिल्कुल एक जैसी फिगर जो देखने में, साइज में, शेप में क्या हो, बिल्कुल एक जैसी हो। अब मैं आपको बताता हूँ मैथमेटिकली हम किन फिगर्स को एक जैसी बोलते हैं, कॉन्ग्रुएंट बोलते हैं, यानी कि mathematics की लैंग्वेज के अंदर हम कैसे बोलेंगे। मैथमेटिकली कॉन्ग्रुएंट फिगर की क्या होनी चाहिए बच्चों, सेम शेप होनी चाहिए and same size, same साइज। शेप का मतलब आपको पता है क्या होता है, शेप यानी कि आकार, उसका आकार क्या होना चाहिए, एक जैसा, यानी कि ये अगर सर्कल है तो ये भी क्या होना चाहिए, सर्कल ही होना चाहिए। ये नहीं है कि एक सर्कल हो और एक स्क्वायर बना दो आप, ठीक है। और साइज, साइज का मतलब आपको पता है सेम साइज होना चाहिए और सेम शेप। साइज का मतलब क्या होता है, कोई फिगर छोटी बड़ी हो सकती है, है ना, छोटी या बड़ी हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। साइज भी क्या होना चाहिए दोनों का सेम। या आप ये कह सकते हो एरिया, साइज का मतलब क्या होता है, एरिया। जैसे इस सर्कल का जितना एरिया होगा इस सर्कल का भी उतना ही एरिया होगा। तो मैथमेटिकली हम क्या कहेंगे, जिन दो फिगर्स की शेप भी क्या हो सेम और साइज भी क्या हो सेम, उन दो फिगर्स को हम क्या बोलेंगे, कॉन्ग्रुएंट फिगर्स बोलेंगे। और कॉन्ग्रुएंट फिगर्स के बाद हम पढ़ेंगे congruent triangles. Congruent triangles, congruent triangles क्या होती है, देखो फिगर्स के अंदर ही तो आगी Triangle. ये Triangle है मान लो, एक ये Triangle है मैं मान लेता हूँ, और एक ये Triangle है। इन दोनों को मैं कॉन्ग्रुएंट कब कहूँगा, जब दोनों बिल्कुल एक जैसी हो, यानी कि दोनों को अगर मैं कट करके एक दूसरे के ऊपर रखूंगा तो एक दूसरे को दोनों Triangle पूरी तरह से कवर कर लेगी, ठीक है, ये है। और नाइन्थ क्लास में बहुत सारे रूल होते हैं दो Triangle को कॉन्ग्रुएंट कैसे कैसे प्रूव करते हैं, पूरा आपको सीखने की जरूरत नहीं है, मैं एक सिंपल सा आपको रूल बता देता हूँ। मान लो ये साइड थ्री सेंटीमीटर है और ये भी कितनी है, थ्री सेंटीमीटर है। ये मान लेते हैं फोर है, ये भी मान लेते हैं फोर है, ये मान लेते हैं फाइव है, ये भी मान लेते हैं फाइव है। अगर तीनों साइड इक्वल हो इन Triangles की तो ये दोनों Triangle क्या हो जाएगी आपकी, कॉन्ग्रुएंट। ये Triangle है मान लो ए बी सी और ये Triangle है मान लो पी क्यू आर। तो Triangle ए बी सी और Triangle पी क्यू आर दोनों क्या होगी, कॉन्ग्रुएंट। और कॉन्ग्रुएंट का सिंबल होता था ये दो लाइनें लगा के और इसके ऊपर ये सिंबल लगा देते हैं। इसका मतलब क्या होता है, Triangle ए बी सी, इसका मतलब क्या होता है, triangle A B C is congruent to is congruent to triangle P Q R. यानी कि जो ये सिंबल होता है ना, ये वाला सिंबल, ये किसके इक्वल होता है, is congruent to. Is congruent to इतना बड़ा लिखने के बजाय हम ये छोटा सा सिंबल लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, टेंथ क्लास में इसका बहुत ज़्यादा यूज होने वाला नहीं है, बस मैंने इसलिए आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दिया है ताकि आपको पता लग जाए कि कॉन्ग्रुएंट फिगर का मतलब क्या होता है। क्या मतलब होता है, जिन दो फिगर्स की सेम शेप हो और सेम ही क्या हो आपका बच्चों, साइज हो, ठीक है, वो फिगर्स क्या कहलाती है, कॉन्ग्रुएंट फिगर। जैसे दो सर्कल अगर सेम रेडियस के हो तो वो दोनों सर्कल क्या कहलाएंगे आपके, कॉन्ग्रुएंट कहलाएंगे, ठीक है। हो गया कॉन्ग्रुएंट के बारे में। अब मैं आपको और एग्जांपल देता हूँ। इक्विलेटरल Triangle आपको पता है क्या होती है, इक्विलेटरल Triangle.
मैंने फर्स्ट लेक्चर में बताया था आपको सारी चीज़ें। जिन दो Triangle की या जिस Triangle की सारी साइड क्या होती है, सेम होती है, वो इक्विलेटरल होती है। अब मान लो मैंने ये Triangle क्या बना दी, इक्विलेटरल बना दी, और एक ऐसी ही मैंने और Triangle बना दी, कौन सी इक्विलेटरल Triangle बना दी मैंने, ये है ए बी सी और ये Triangle है मान लेते हैं पी क्यू आर। लेकिन दोनों Triangle की सारी साइड्स क्या सेम है, मान लेते हैं इसकी साइड सारी फोर फोर है और इसकी भी सारी साइड कितनी है बच्चों, फोर फोर है। तो ये triangle A B C congruent होगी किसके, Triangle पी क्यू आर के, पक्का हंड्रेड परसेंट कॉन्ग्रुएंट होगी। जब हम इन दोनों Triangle को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे ना तो ये एक दूसरे को हंड्रेड परसेंट कवर कर लेगी, तो इसलिए ये दोनों शेप्स क्या होगी आपकी, कॉन्ग्रुएंट होगी। समझ गए आप कॉन्ग्रुएंट का मतलब। तो अब हम चलते हैं सिमिलर की ओर। <clears throat> देखो मैंने ये एग्जाम्पल दे रखे हैं, ये कैसी फिगर है बताओ, कॉन्ग्रुएंट है ना, क्योंकि बिल्कुल आपको एक जैसी लग रही है। और ये है कौन सी शेप, एक दो तीन चार पाँच छः, छः साइड है इसकी भी इसकी भी। कॉन्ग्रुएंट हेक्सागन, ये क्या है, हेक्सागन। हेक्सागन का मतलब क्या होता है, षटभुज, जिसकी छह भुजाएं हो, जिसकी छह भुजाएं हो, ठीक है। ये क्या है अपनी कॉन्ग्रुएंट है। कॉन्ग्रुएंट का मतलब यही होता है बस। ये जैसे Triangle है देखो, ये थ्री पॉइंट फाइव, ये भी थ्री पॉइंट फाइव, ये फोर पॉइंट फाइव, ये भी फोर पॉइंट फाइव, ये फोर और ये भी कितनी है फोर। इस Triangle को अगर मैं बोलूँ ए बी सी और इसको मैं बोलूँ पी क्यू आर, तो मैं कह सकता हूँ triangle A B C is congruent to triangle P Q R. तो ये दो तीन मैंने आपको एग्जाम्पल दे दिए, डायग्राम दिखा दिए। अब आपके दिमाग में कॉन्ग्रुएंट फिगर के बारे में चीज़ें क्लियर हो गई, ठीक है। लेकिन हमारा मेन मकसद क्या है इस चैप्टर में पढ़ना, सिमिलर फिगर के बारे में। अब आता है अपनी सिमिलर फिगर्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बस आप ये ध्यान से समझ लो। कॉन्ग्रुएंट के अंदर क्या होता है मैं दोबारा लिख देता हूँ। कॉन्ग्रुएंट अभी हमने डिस्कस किया, उसके अंदर एक ही चीज होती है, क्या, same shape and same size. यही मैंने आपको बताया, दोनों की सेम तो क्या होनी चाहिए, शेप होनी चाहिए, और सेम ही क्या होना चाहिए आपका बच्चों, साइज होना चाहिए, ठीक है। सिमिलर के अंदर क्या होता है, सिमिलर तो इससे भी कम कंडीशन चाहिए। सिमिलर के लिए हमारे को सेम शेप चाहिए। क्या चाहिए बच्चों, सेम शेप चाहिए। अब आप कहोगे सर फिर साइज का क्या, साइज को क्या देखेंगे क्या? मैं कहता हूं नहीं, अगर उनकी शेप सेम है ना तो आपको साइज देखने की जरूरत नहीं है, दोनों क्या होगी फिगर आपकी सिमिलर होगी। साइज चाहे इक्वल हो चाहे इक्वल ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि साइज का कोई यूज ही नहीं है इसके अंदर। साइज को हम देखेंगे ही नहीं, तो नहीं देख रहे इसका मतलब हो सकता है वो सेम हो, हो सकता है वो सेम ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ साइज मे और may not be same. इसका क्या मतलब है, साइज सेम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। लिख लेना हिंदी में, हो सकता है साइज सेम हो या साइज सेम ना हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। सिमिलर फिगर की कंडीशन क्या है, सिर्फ उसकी शेप सेम होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए बच्चों, सेम शेप होनी चाहिए। आप ये बताओ मेरे को, अगर मैंने मान लो ये सर्कल बना दिया, और दूसरे बच्चे ने ये सर्कल बना दिया। क्या इनकी शेप सेम है क्या? शेप का मतलब ये भी राउंड है और ये भी राउंड है, इन दोनों की शेप क्या है? सेम है। शेप क्या है बच्चों? सेम है। और मैंने क्या बताया था, जिन दो फिगर की सेम शेप होगी ना वो फिगर क्या कहलाएगी? सिमिलर कहलाएगी। So these two circles, these two circles are similar. हो गए सिमिलर। क्यों सिमिलर हो गए? क्योंकि इनकी शेप सेम है। मेरे को साइज से मतलब ही नहीं है, ये छोटा है ये बड़ा है, इससे मेरे को कोई मतलब नहीं है, मेरे को तो सिर्फ इनकी शेप से मतलब है। ठीक है, क्या आप ये कह सकते हो कि कोई भी दो सर्कल अगर किसी बच्चे ने बना दिए तो वो हमेशा ही सिमिलर होंगे? बिल्कुल कह सकते हैं, क्योंकि सर्कल की शेप तो हमेशा ही क्या होगी? सेम होगी ना। तो ये सर्कल है दो, एक की रेडियस मान लो कितनी है? फाइव है, और इसकी रेडियस मैं मान लेता हूँ थ्री है। रेडियस से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, शेप क्या है? सेम है। क्या लिखेंगे? These two circles are similar. ये सिमिलर है बच्चों, क्यों सिमिलर है? ब्रैकेट में लिख दो ताकि आपको रिवीजन करने में आसानी हो। Because they have same shape, उनकी शेप क्या है? सेम है, है ना, एक जैसे है ये, उनकी शेप क्या है बच्चों? सेम है। पॉइंट स्टार डाल के लिख लो, जितने भी सर्कल होते हैं दुनिया में वो सारे के सारे आपस में क्या होते हैं? सेम होते हैं। यानी कि एनी टू सर्कल्स, मैं किन्हीं भी दो सर्कल की बात कर लूँ, ये तो मैंने बनाए हैं दो, मान लो आप कोई अपनी मर्जी से कोई और दो सर्कल बना लो, वो भी क्या होंगे आपके? सिमिलर होंगे। Any two circles are always similar. कोई भी दो सर्कल, चाहे उनकी रेडियस इक्वल हो चाहे ना हो, उनको हम सिमिलर तो हंड्रेड परसेंट बोले ही बोलेंगे। समझ गए आप सिमिलर फिगर का मतलब ये हो गया। अब मैं आपको ये Triangle के देखो एग्जाम्पल दिए। ये Triangle कैसी है? इक्विलेटरल है। पहले वाली Triangle की बात कर रहा हूँ मैं। इक्विलेटरल क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि तीनों साइड देखो कितनी है, सिक्स है। ये Triangle क्या है बताओ? इक्विलेटरल है, समबाहु त्रिभुज। और ये भी Triangle ट्वेल्व ट्वेल्व और ट्वेल्व, ये भी Triangle कैसी है बताओ आपकी? इक्विलेटरल है। हर एक इक्विलेटरल Triangle, ये दोनों Triangle आपस में क्या है बच्चों? सिमिलर है। पता है क्यों सिमिलर है? क्योंकि इनकी शेप बिल्कुल से एक जैसी है। शेप का मतलब ये नहीं है कि दोनों Triangle है या दोनों स्क्वायर है या दोनों रेक्टेंगल है, नहीं। शेप का मतलब है दोनों इक्विलेटरल होनी चाहिए, क्योंकि इसमें ये होता है इक्विलेटरल Triangle का हर एंगल कितना होता है बच्चों? Sixty degree. अगर ये सिक्सटी है तो ये भी हंड्रेड परसेंट क्या होगा आपका? सिक्सटी होगा, क्योंकि Triangle कितनी भी बड़ी हो, इक्विलेटरल Triangle अगर वो है तो उसके तीनों एंगल कितने कितने के होते हैं? सिक्सटी डिग्री ईच होते हैं। ठीक है, तो ये Triangle पी क्यू आर और Triangle एक्स वाई जेड ये सिमिलर, सॉरी कॉन्ग्रुएंट नहीं, कॉन्ग्रुएंट का मैं सिंबल लगा गया गलती से। सिमिलर का सिंबल क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। सिमिलर का सिंबल सिर्फ इतना होता है, ठीक है। ये किसका सिमिलर होता है? Is similar to, ये सिंबल होता है is similar to, और ये किसका होता है? Is congruent to.
तो इसमें ये दो लाइनें लगाते थे ना, ये नहीं लगानी, बस इतना सिंबल लगाना है। ये सिमिलर है। सिमिलर क्यों है? Because because both are equilateral triangles. दोनों की दोनों Triangle क्या है बच्चों? इक्विलेटरल है, समबाहु त्रिभुज है, इसलिए ये क्या है, दोनों फिगर आपकी सिमिलर है, ठीक है। और मैं कहता हूं दुनिया की कोई भी दो इक्विलेटरल Triangle क्या होती है, हमेशा सिमिलर होती है। जैसे कि दो सर्कल, कोई भी दो सर्कल, कोई भी दो इक्विलेटरल Triangle. देखो ये इक्विलेटरल है, तीनों साइड कितनी है, वन वन वन, इसकी तीनों साइड टू टू और टू। ये नाम दे दो आप ए बी सी और इसको नाम दे दो पी क्यू आर। तो हम क्या कहेंगे, triangle A B C similar है Triangle पी क्यू आर के। ये आप लिख लो, triangle A B C and triangle P Q R are similar. ये Triangle क्या है बताओ बच्चों, सिमिलर है। और अब स्टार डाल के एक पॉइंट लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं पॉइंट लिखवा रहा हूं आपको स्टार डाल के। पॉइंट आप क्या लिखोगे, all equilateral triangles, all equilateral triangles are similar to each other, are similar to each other. जितनी भी इक्विलेटरल Triangle होती है वो हमेशा आपस में क्या होती है, सिमिलर। जैसे मैं एक Triangle और बना दूं अगर मान लो बड़ी, इसकी साइड में कह दूं फोर है, ठीक है, तो ये तीनों आपस में क्या है बच्चों, सिमिलर है। ये मान लो है आपकी एक्स, वाई और जेड, ये तीनों Triangle आपस में क्या है, सिमिलर है। क्यों? क्योंकि ये भी क्या है, Triangle इक्विलेटरल है। तो इसका भी हर एक एंगल कितने कितने का होगा आपका, सिक्सटी सिक्सटी का होगा। ये सारी की सारी Triangle क्या है आपस में इक्विलेटरल। तो ये पॉइंट ध्यान रखना, एक नंबर के अंदर हंड्रेड परसेंट ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या सभी इक्विलेटरल Triangle सिमिलर होगी, यस या नो पूछ लेंगे, तो आपको पता होना चाहिए यस होती है, ठीक है। लेकिन कोई और Triangle नहीं, जैसे स्केलन Triangle या आइसोसेलेस Triangle, ये नहीं होती। मैंने आपको सेकंड लेक्चर में बताया था, जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ ना आपको वही सच माननी है, अपनी तरफ से कुछ भी अज्यूम नहीं करना। मैंने स्पेशली लिखा है यहाँ पे क्या, इक्विलेटरल Triangle, तो इसका मतलब इक्विलेटरल ही सिमिलर होती है। अगर सारी की सारी Triangle सिमिलर होती तो फिर आप खुद सोचो मैं इस इक्विलेटरल वर्ड का यूज ही नहीं करता। अगर किया है तो इसका मतलब इसकी कोई ना कोई खास बात है। इक्विलेटरल triangles ही सिमिलर होती है, बाकी Triangle सिमिलर नहीं होती। ये बात क्लियर होगी आपको। अब खत्म क्वेश्चन। अब देखो ये मैंने डिफरेंस आपको बताने की कोशिश की है, सिमिलर वर्सेस कॉन्ग्रुएंट। एक तो सिंबल का डिफरेंस होता है, ये किसका सिंबल होता है बताओ, ये सिंबल होता है आपका किसका, सिमिलैरिटी का, सिमिलैरिटी। और ये आपका सिंबल होता है किसका, कॉन्ग्रुएंसी का। ये होता है आपका सिंबल ऑफ कॉन्ग्रुएंसी।
अब आप देख लो, मैंने कुछ शेप दे रखी है, इसमें आप खुद पहचान लो। ये दो शेप, ये वाली शेप और ये वाली शेप, शेप तो सेम है ना, ये भी पेंटागन है, पांच साइड है और ये भी पांच साइड वाली है, रेगुलर होनी चाहिए। ये क्या है बच्चों, सिमिलर है, और ये दोनों शेप भी क्या है बच्चों, सिमिलर है, क्योंकि शेप क्या है इनकी सेम है, हार्ट की शेप है दोनों की। ये क्या है, दोनों कॉन्ग्रुएंट है, क्योंकि इनकी शेप भी सेम है और इनका साइज भी क्या है, सेम है। ये भी क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। अब ये मत समझना कि ये सर कॉन्ग्रुएंट नहीं है, ये ना घुमाई गई है, रोटेट किया गया है थोड़ा सा इसको, बस ये इधर है ना, ये बस ऊपर कर दी, बाकी सब कुछ इसकी क्या है, सेम है। तो ये सिमिलर और कॉन्ग्रुएंट के अंदर आपको थोड़ा सा डिफरेंस पता होना चाहिए। ये हो गया। अब हम करते हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट अब स्टार्ट होता है आपका, condition for two polygons of equal number of sides to be similar. इसका मतलब क्या है, दो पॉलीगन, पॉलीगन क्या होते हैं बच्चों, Triangle, पॉलीगन, पहले तो पॉलीगन देख लो, पॉलीगन्स जैसे ये सारे के सारे पॉलीगन्स होते हैं, Triangle है, फिर चार साइड वाली शेप क्वाड्रिलेटरल, पांच साइड वाली पॉलीगन को हम क्या बोलते हैं, पेंटागन बोलते हैं, पेंटागन, फिर हेक्सागन बोलते हैं, इस तरह से चलता रहता है, हेप्टागन बोलते हैं, ओक्टागन, नोनागन, डेकागन, ये सारे के सारे क्या होते हैं, पॉलीगन। ऐसे दो पॉलीगन जिसमें नंबर ऑफ साइड्स क्या हो, इक्वल हो, जैसे दो Triangle या दो क्वाड्रिलेटरल या दो पेंटागन या दो हेक्सागन, उनको सिमिलर कब बोलेंगे, उसके लिए क्या कंडीशन है। यानी कि मैं हिंदी में लिख रहा हूं, दो ऐसे पॉलीगन, दो ऐसे पॉलीगन, क्योंकि जिन बच्चों की इंग्लिश अच्छी है उनको तो इसका मतलब समझ आ ही जाएगा लाइन का, कि दो ऐसे पॉलीगन जिसमें नंबर ऑफ साइड्स इक्वल है, उनके सिमिलर होने के लिए क्या कंडीशन है, यानी कि किस कंडीशन में वो दोनों सिमिलर होंगे। दो ऐसे पॉलीगन्स जिनमें नंबर ऑफ साइड्स इक्वल है, दो ऐसे पॉलीगन्स जिनमें नंबर ऑफ साइड्स इक्वल है, उनके सिमिलर होने के लिए, उनके सिमिलर होने के लिए क्या कंडीशन है। बहुत इंपॉर्टेंट है पूरी एक्सरसाइज के लिए, सिक्स पॉइंट वन के लिए, उनके सिमिलर होने के लिए क्या कंडीशन है, क्या क्या कंडीशन आप देखोगे कि वो दो फिगर को आप सिमिलर कह पाओ, उन दो पॉलीगन को आप सिमिलर कह पाओ। ठीक है, condition number one, first condition लिख लो, एंगल्स मस्ट बी सेम या कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स। अभी मैं मतलब समझाऊंगा सबका, पहले आप लिख लो corresponding angles are same, corresponding angle same होने चाहिए। दूसरी कंडीशन लिख लो, corresponding sides, corresponding sides are in same ratio, are in same ratio, या इसको दूसरी लैंग्वेज में हम ये लिख सकते हैं the ratio of the ratio of the corresponding sides, the ratio of the corresponding sides is equal, या फिर हम इसको लिख सकते हैं corresponding sides, corresponding sides are proportional, are proportional। अब मैं इनका मतलब समझाता हूँ। इनका एक ही मतलब है, जो मैंने सेकंड कंडीशन लिखी है ना, उनका रेशियो सेम होना चाहिए या ये प्रोपोर्शनल होनी चाहिए, वो एक ही बात होती है। एंड बीच में एंड लगा दो, यानी कि ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। एक तो एंगल को देखना है आपको और एक उनकी आपको साइड्स को देखना है। अब बात आती है, ये कोरस्पॉन्डिंग वर्ड बार बार मैंने यूज किया है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल, कोरस्पॉन्डिंग साइड। पहले हम यही पढ़ लेते हैं कि ये कोरस्पॉन्डिंग क्या चीज़ है।
तो स्टूडेंट्स हम बात कर रहे थे कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं और कोरस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होती है। लास्ट के दो से ढाई मिनट की वीडियो आप जो है उसमें वॉल्यूम का कुछ इशू हो गया था, इसलिए मैं वही चीज़ जो आपको सिर्फ स्क्रीन दिखाई दे रही थी मैं अब आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैं बता रहा था आपको कि कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं। जैसे दो Triangle है, Triangle ए बी सी और Triangle पी क्यू आर, इसमें ये जो पहले पहले वाले एंगल है ना, एंगल ए और एंगल पी, ये दोनों क्या कहलाते हैं आपके कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स कहलाते हैं। फिर ये सेकंड सेकंड वाले एंगल बी और एंगल क्यू, ये कोरस्पॉन्डिंग कहलाते हैं। और फिर लास्ट वाले सी और आर, ये क्या कहलाते हैं, कोरस्पॉन्डिंग एंगल कहलाते हैं। या फिर एक एंगल का पेयर आपको पता लग गया ए और पी का, फिर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलो, घड़ी कैसे चलती है देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे घूमती है ना सुई, तो ए के बाद कहाँ पहुंच गए सी पे, और पी के बाद कहाँ पहुंच गए आर पे। तो ये सी और आर, देखो ये सी और आर क्या होते हैं कोरस्पॉन्डिंग। ऐसे ही फिर आप क्लॉकवाइज चलते रहो, ये बी पे पहुंच गए, ये क्यू पे पहुंच गए, तो ये दोनों एंगल भी क्या है आपके, ये आपके कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स है। या फिर आप सीधा देख सकते हो, Triangle के नाम से भी देख सकते हो, Triangle ए बी सी और Triangle पी क्यू आर, इसमें पहले पहले वाले जो वर्टिसेस है इन एंगल्स को हम बोलते हैं कोरस्पॉन्डिंग। ऐसे ही दूसरे दूसरे, ऐसे तीसरे वाले, इनको हम क्या बोलेंगे, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स बोलते हैं। इसी तरह से कोरस्पॉन्डिंग साइड क्या होगी, जैसे मैं कहता हूं triangle A B C and triangle P Q R, इनकी साइड्स कोरस्पॉन्डिंग कौन कौन सी होगी मैं आपको ये बताता हूँ। देखो पहले लो आप ए बी, इस Triangle की साइड कौन सी ए बी, और इस Triangle की साइड कौन सी पी क्यू। साइड तो ऐसी होती है ना, देखो ये Triangle आपने बना दी, इस Triangle की तीन साइड होती है, कौन कौन सी होती है, ए बी, एक बी सी और एक सी ए या ए सी, यही होती है। ऐसे ही मैं कहता हूँ एक Triangle मैंने क्या ले ली, इसकी पहले दो वर्टिसेस और इसके पहले दो, फिर इसके लास्ट के दो यानी कि बी सी और उस Triangle के भी लास्ट के दो डिजिट देखो क्यू आर, ये हो गए। फिर इसके पहले और लास्ट यानी कि ए सी और इसके भी पहले और लास्ट यानी कि पी आर। आपको कुछ भी चेंज नहीं करना, एज it is लिखना है, ठीक है। तो ये क्या कहलाते हैं, these are these are called corresponding sides. इनको क्या बोलते हैं हम, कोरस्पॉन्डिंग साइड्स बोलते हैं। तो इनमें कोरस्पॉन्डिंग वर्ड में आपको जो है ना कंफ्यूज नहीं होना आज के बाद, ये होती है कोरस्पॉन्डिंग का मतलब। अब मैंने आपको क्या बताया था कि दो पॉलीगन्स जिनमें नंबर ऑफ साइड्स क्या होती है सेम होती है, वो सिमिलर कब कहलाएंगे, जब दोनों के कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होंगे इक्वल। वो तो मैं आपको बात बता दूंगा, एंगल्स इक्वल होंगे। जो दूसरी कंडीशन मैंने बताई थी ना, सेकंड कंडीशन मैंने आपको बताई थी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स वाली, corresponding sides are in same ratio. Corresponding sides का रेशियो क्या होना चाहिए बच्चों, सेम होना चाहिए। इस लाइन का मैं आपको मतलब बताता हूँ क्या होती है। देखो रेशियो निकालते कैसे हैं, रेशियो ऑफ टू टर्म्स। कोई भी दो टर्म का रेशियो अगर आपको निकालना हो तो आप कैसे निकालते हो, आप मेरे को बताओ। जैसे मान लो दो लड़के हैं ए और बी, इनकी हाइट दे रखी है अपने को, क्या दे रखी है बच्चों, हाइट। इसकी हाइट है एक सौ पचास सेंटीमीटर और इसकी हाइट है एक सौ पचहत्तर सेंटीमीटर। तो इनकी हाइट का रेशियो बताओ कितना होगा, रेशियो ऑफ their Heights. इनकी हाइट का रेशियो, रेशियो का मतलब क्या होता है, एक हाइट को दूसरे बच्चे की हाइट से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, और कटता है तो काट दो। पच्चीस पे कटेगा, ये सिक्स जा ये सेवन जा, सिक्स बाय सेवन कह लो या सिक्स रेशियो सेवन कह लो, दोनों का एक ही मतलब है। तो रेशियो पता लग गया आपको कैसे निकालते हैं। अब मान लो ये Triangle है, ये क्या है बच्चों, एक Triangle है ए बी सी, और एक Triangle मैं बना रहा हूं ये वाली Triangle पी क्यू आर, और मैं अब इसकी जो है ना साइड लिख रहा हूँ। इसकी साइड मान लो मैंने लिख दी थ्री सेंटीमीटर, ये लिख दी फोर सेंटीमीटर और ये लिख दी मैंने फाइव सेंटीमीटर। इसकी ये साइड लिख दी मैंने सिक्स सेंटीमीटर, ये लिख दी एट सेंटीमीटर और ये मैंने लिख दी टेन सेंटीमीटर। अब मैं आपसे पूछता हूँ क्या इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो सेम है? Triangle कौन सी है, A B C and triangle P Q R. Corresponding side का रेशियो, इसका मतलब देखो ये साइड और ये साइड इक्वल होना जरूरी नहीं है, रेशियो निकालना है। रेशियो का क्या मतलब हुआ, ए बी का और पी क्यू का। आप ये मान लो ए बी एक ए बी साइड है जिसकी लेंथ कितनी है थ्री, एक पी क्यू है जिसकी लेंथ कितनी है सिक्स। रेशियो निकालते हैं। रेशियो का मतलब क्या होता है, आपस में इन दोनों को डिवाइड करेंगे, A B divide by P Q, A B की लेंथ कितनी थ्री, इसकी लेंथ कितनी सिक्स, थ्री को सिक्स से डिवाइड करेंगे कितना आएगा वन बाई टू आ गया, A B by P Q आ गया। ऐसे ही फिर बी सी, बी सी को इस इस साइड को डिवाइड करो इस साइड से, क्यू आर से, बताना फाइव बाई टेन आ गया, और फाइव को टेन से डिवाइड करेंगे तो भी कितना आएगा, हाफ आएगा। इसी तरह से अब क्या बच गई बताओ, सी ए, ये क्या बच गई सी ए, और ये क्या बच गई आपकी आर पी या पी आर। तो ये कितनी बच गई बताओ, ये फोर है, ये एट है, ये फोर वन जा फोर टू जा, ये भी कितनी आ गई वन बाई टू। आप मेरे को ये बताओ क्या ये तीनों रेशियो सेम है क्या, ये तीनों रेशियो क्या है बच्चों, सेम है। मैंने क्या कहा था, corresponding sides are in same ratio, इसका मतलब कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होना चाहिए, कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो सेम होना चाहिए। देखो है ना सेम, क्योंकि तीनों कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का मैंने रेशियो निकाला और तीनों one by two one by two one by two आया, तो रेशियो क्या हो गया, सेम हो गया, हो गया रेशियो। अब इसी चीज को हम मैथमेटिकली क्या बोलते हैं, कोरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम हो गया, कोरस्पॉन्डिंग Corresponding sides are in same ratio. हम क्या बोलते हैं बच्चों, corresponding sides are in same ratio, यानी कि इनका रेशियो सेम है, इसलिए इंग्लिश में इसको ऐसे लिखते हैं, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कोरस्पॉन्डिंग साइड्स are proportional. एक ही बात है, नाम अलग अलग है लेकिन मीनिंग सबका क्या है, सेम है। जब रेशियो सेम होता है तो लिख दो corresponding sides are in same ratio या कोरस्पॉन्डिंग साइड्स are proportional, दोनों का एक मतलब है, ठीक है। अब मैं वो दोनों कंडीशन दोबारा लिख रहा हूँ। Condition for two polygons of equal number of sides to be similar. पहली कंडीशन मैंने क्या लिखी थी, corresponding angles are equal. Corresponding angle क्या होने चाहिए बच्चों, इक्वल होने चाहिए। और दूसरी मैंने कंडीशन क्या लिखी थी, corresponding sides are proportional. Corresponding side क्या होनी चाहिए आपकी, प्रोपोर्शनल होनी चाहिए, और बीच में क्या लगाते हो, एंड, यानी कि ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, तभी हम क्या कहेंगे, दो फिगर्स को सिमिलर कहेंगे, ठीक है। अब जैसे मैं एक डायग्राम बना के आपको देता हूँ, मान लो मैंने ये बना दिया एक क्वाड्रिलेटरल, ये मैंने क्या बना दिया, क्वाड्रिलेटरल बना दिया ए बी सी डी। इसकी साइड है मान लो ये थ्री सेंटीमीटर, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। मैं मान लेता हूँ मैंने आइडिया से ये बना दिया, ठीक है। एक मैं और क्वाड्रिलेटरल बना रहा हूँ, एक मान लो मैंने ये बना दिया, ये मैं मान लेता हूँ, मैं ना ऐसे करता हूँ, थोड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए, ये थ्री फोर फाइव सिक्स की बजाय है ना मैं इसको सर्कल बना देता हूँ, स्क्वायर बना देता हूँ, जिसकी चारों साइड क्या हो इक्वल और चारों एंगल कितने हो नाइन्टी, साइड फाइव फाइव ले लेता हूँ, ठीक है। और इसकी साइड मैंने ले ली, ये फोर है और मान लो ये थ्री है, ये मैंने क्या बना दिया, एक पी क्यू आर एस बना दिया क्वाड्रिलेटरल। ये आपको बताना है कि क्या ये दोनों सिमिलर है, यानी कि सिमिलर और नोट। पूछ रहा हूँ सिर्फ, मैं बता नहीं रहा आपको, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि क्या ये सिमिलर है या फिर नहीं। तो देखो अब हम डिस्कस करते हैं कि ये सिमिलर है या नहीं है। तरीका क्या होता है, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। पहले ये बताओ कोरस्पॉन्डिंग एंगल, इसके तो सारे एंगल कितने कितने के हैं, नाइन्टी के, लेकिन इसका तो ये एंगल नाइन्टी दिखाई नहीं दे रहा आपको, तो ये फिगर क्या है, not similar. Second condition के ऊपर आपको जाने की जरूरत ही नहीं है, आप फर्स्ट कंडीशन से ही कह देना ये फिगर सिमिलर नहीं है, क्योंकि सिमिलर फिगर के लिए क्या चाहिए अपने को, एंगल भी इक्वल चाहिए और साइड्स का रेशियो भी क्या होना चाहिए, सेम। यहाँ तो साइड का रेशियो भी सेम नहीं है, देखो फाइव का और फोर का जो रेशियो होगा वो फाइव का और थ्री का थोड़े होगा, एक रेशियो तो फाइव बाय फोर है और एक रेशियो फाइव बाय थ्री है, दोनों इक्वल नहीं हो सकते ना। तो ये आपका, ये दोनों शेप क्या है बच्चों आपकी, नॉन सिमिलर है, मतलब सिमिलर नहीं है। तो ये एक छोटी सी बात है, आपको पता होनी चाहिए ये। अब मैं कुछ आपको बातें बताता हूँ। देखो ये दो पॉइंट आप नोट कर लेना। ये कंक्लूजन, यानी कि आज जो भी मैंने आपको पढ़ाया है उसका मैं आपको समरी बता रहा हूँ। कंडीशन, कॉन्ग्रुएंट फिगर के लिए क्या कंडीशन होती है? सेम शेप होनी चाहिए और सेम साइज होना चाहिए। सिमिलर के लिए क्या होती है? सिर्फ कंडीशन होनी चाहिए सेम शेप, यानी कि साइज इक्वल हो भी सकता है और नहीं भी। ये मैंने हिंदी में भी लिख दिया। कॉन्ग्रुएंट फिगर के लिए तो शेप और साइज दोनों का सेम होना जरूरी है, लेकिन सिमिलर फिगर के लिए सिर्फ शेप का सेम होना जरूरी है, साइज चाहे सेम हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कि आप ये नहीं बोल सकते कि अगर साइज भी सेम हो गया तो वो सिमिलर नहीं है। सिमिलर तो तब भी है, तब वो क्या हो जाएगी, कॉन्ग्रुएंट भी हो जाएगी। ठीक है, तो देखो अब मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछता हूँ, दो पॉइंट है। All congruent figures are similar also, यानी कि जितनी की जितनी फिगर कॉन्ग्रुएंट होती है ना वो सिमिलर तो होती ही होती है। क्यों होती है बताओ मेरे को? क्योंकि कॉन्ग्रुएंट फिगर के अंदर शेप और साइज दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। दोनों क्या होते हैं, सेम। और सिमिलर फिगर के लिए तो मेरे को सिर्फ क्या चाहिए, शेप का सेम होना जरूरी है, और शेप तो सेम है ही, फिर शेप और साइज दोनों चीजें सेम है तो शेप तो सेम है ही ना कम से कम, तो ये सिमिलर तो कहलाएगी। यानी कि जितनी भी कॉन्ग्रुएंट फिगर है वो सारी की सारी जो है ना सिमिलर तो होगी ही होगी। ये ट्रू फॉल्स में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। लेकिन सारी similar figure need not be congruent, यानी कि सभी सिमिलर फिगर का कॉन्ग्रुएंट होना जरूरी नहीं है, क्योंकि दो सर्कल है जिसकी रेडियस अलग अलग है, वो सिमिलर तो है लेकिन क्या वो कॉन्ग्रुएंट है? कॉन्ग्रुएंट तो नहीं है, क्योंकि कॉन्ग्रुएंट तो तब होते हैं जब दोनों की रेडियस भी क्या हो, सेम हो। तो ये दो पॉइंट आप नोट कर लेना, छोटे क्वेश्चन के लिए आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब हम करते हैं एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन। देखो पहला क्वेश्चन देखो, इसमें आपको करेक्ट वर्ड भरना है। ऑल सर्कल्स are, जितने भी सर्कल होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं या सिमिलर होते हैं? क्या होते हैं बच्चों? सिमिलर। कॉन्ग्रुएंट थोड़े कह सकते हैं। कोई भी सर्कल हो, एक की रेडियस हो सकता है कम हो, एक की ज्यादा हो, तो कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे ना, लेकिन सिमिलर पक्का होंगे। ऑल स्क्वायर्स are, जितने भी स्क्वायर होते हैं वो भी क्या होते हैं बच्चों? सिमिलर। कॉन्ग्रुएंट नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते बच्चों? क्योंकि एक स्क्वायर की साइड मान लो, ये मैंने छोटा स्क्वायर बना दिया वन वन सेंटीमीटर का, और ये मैंने बड़ा स्क्वायर बना दिया, तो बताओ कॉन्ग्रुएंट थोड़े ही है, एक दूसरे को कवर थोड़े करेंगे ये, है ना। तो ये आपके क्या है, सिमिलर है। ये क्या है बच्चों? सिमिलर है। अब देखो third question, all dash triangles are similar. सारी की सारी जो इक्विलेटरल Triangle होती है ना वो क्या होती है बच्चों आपकी? सिमिलर होती है। ये देखो fourth question, two polygons of same number of sides. ये अभी मैंने जो आपको रूल लिखवाया है कि दो पॉलीगन जिसमें नंबर ऑफ साइड सेम हो वो सिमिलर होंगे। कब? Their corresponding angles are equal, उनके कोरस्पॉन्डिंग एंगल क्या होने चाहिए? Equal, and their corresponding sides are proportional. ये क्या होनी चाहिए बच्चों? प्रोपोर्शनल। इक्वल होना जरूरी नहीं है साइड का, इक्वल हो चाहे ना हो, लेकिन प्रोपोर्शनल रेशियो उनका जरूर सेम होना चाहिए। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन के चारों पार्ट हमने कर लिए।
अब देखो ये आसान सा क्वेश्चन है, give two different examples of a pair of, दो क्वेश्चन है ये। पहला क्वेश्चन है, एक कहता है ऐसे पेयर का एग्जाम्पल दो, दो एग्जाम्पल दो जो सिमिलर हो, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट नंबर वन मैं सोल्व कर रहा हूँ। आपको दो सिमिलर फिगर के एग्जाम्पल देने हैं। आप मेरे को ये बताओ, अगर दो स्क्वायर हो, क्या हो बच्चों, दो स्क्वायर हो तो क्या हमेशा सिमिलर होते हैं? अभी हमने पढ़ा। दो इक्विलेटरल Triangle हो, क्या हमेशा सिमिलर होगी? बिल्कुल होगी। दो सर्कल हो, क्या हमेशा सिमिलर होंगे? बिल्कुल होंगे। तो यही आपको एग्जाम्पल देने हैं। तो फर्स्ट एग्जाम्पल मैं क्या दे रहा हूँ, देखो first example, two circles of different radius है ना, रेडियस डिफरेंट कर दो उनकी, दो ऐसे सर्कल जिनकी रेडियस क्या हो डिफरेंट, चाहे सेम लिख दो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ना, ठीक है, चाहे डिफरेंट लिख दो, सारे के सारे सर्कल चाहे उनकी रेडियस सेम हो चाहे अलग अलग हो, क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। और आप सिमिलर फिगर का एग्जाम्पल दे रहे हैं। Second example, two squares, two squares of different lengths of their sides, यानी कि दोनों की जो साइड की लेंथ है ना वो डिफरेंट डिफरेंट होनी चाहिए। मान लो एक स्क्वायर की साइड की लेंथ आपकी कितनी है, टू है सारी साइड्स इसकी, तो दूसरे स्क्वायर की मान लो साइड की लेंथ कितनी है, थ्री है, तो ये दोनों स्क्वायर क्या होंगे आपके, सिमिलर होंगे। तो आपको दो सिमिलर फिगर के एग्जाम्पल देने थे, मैंने सिमिलर फिगर के एग्जाम्पल दे दिए। अब सेकंड पार्ट देखो इसका, सेकंड पार्ट में क्या कहता है बच्चों, non similar figure, non similar होनी चाहिए। आप एक बात बताओ, क्या एक स्क्वायर और एक सर्कल कभी सिमिलर हो सकते हैं? आप कहोगे सर इनकी तो शेप ही सेम नहीं है। एक बच्चे ने तो शेप बनाई किसकी, सर्कल की, एक ने बना दी स्क्वायर की, ठीक है, तो वो शेप सेम नहीं है। क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर, ये लिख दो बच्चों, a square and a circle, एक स्क्वायर और एक सर्कल, ये कभी भी सिमिलर नहीं होते, are never similar. क्यों नहीं होते? क्योंकि इनकी, because, bracket में लिख भी दो reason, because their shape is not same, shape is not word और लगा देना, not same. एक एग्जाम्पल तो हो गया आपका। फिर सेकंड एग्जाम्पल, इसी तरह से कोई और चीज का सोच लो आप, जैसे आपने स्क्वायर और सर्कल का सोचा, आप सर्कल का और पेंटागन का सोच लो, है ना, या फिर एक पेंटागन का एक स्क्वायर का सोच लो, एक स्क्वायर एंड ए पेंटागन, या फिर एक Triangle का सोच लो, क्योंकि जब नंबर ऑफ साइड्स he same नहीं है दोनों में तो शेप कभी भी सेम नहीं हो सकती। A square and a triangle are never similar. तो अब आप समझ गए, मैंने सारे आपको क्या दे दिए बच्चों, एग्जाम्पल दे दिए, दो सिमिलर फिगर के और दो नॉन सिमिलर फिगर के। तो पेपर में अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो ऐसे आप कर सकते हो। अब ये देखो इसमें क्या कहता है, थर्ड और last question, state whether the following quadrilaterals are similar or not. आपको सिर्फ बताना है कि ये दो क्वाड्रिलेटरल जो इसने एग्जामिनर ने दे रखे हैं हमारे को, ये सिमिलर है या नहीं है। देखो सिमिलर के लिए मैंने आपको क्या कंडीशन बताई थी अभी, एक तो उनके एंगल्स क्या होने चाहिए इक्वल, और एक उनकी साइड्स का रेशियो क्या होना चाहिए सेम। देखो बच्चों रेशियो का सीधा सीधा मतलब ये होता है, ये साइड कितनी है हर एक one point five one point five और ये थ्री है, मतलब इसकी ये सारी की सारी साइड है ना बच्चों डबल है, है ना, डबल है। इसकी अगर वन पॉइंट फाइव है तो इसकी डबल यानी कि थ्री, तो रेशियो तो सेम आएगा, रेशियो तो क्या आएगा सेम आएगा। लेकिन एक बात बता दो, ये तो एंगल सारे नाइन्टी डिग्री के दिखा रखे हैं इसने, यहाँ पे तो हम ये नहीं कह सकते कि ये एंगल नाइन्टी डिग्री का नहीं है, तो हम क्या लिखेंगे, no these quadrilaterals are not similar, ये सिमिलर नहीं है। क्यों नहीं है सिमिलर? Because, reason लिखेंगे हम, because their corresponding angles are not equal. Corresponding angle वहां पे तो नाइन्टी नाइन्टी के और इसमें कोई नाइन्टी का है ही नहीं, corresponding angles are not equal. तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगर ऐसा क्वेश्चन एक नंबर में आएगा, अगर आएगा तो पूछा जाता है तो आप इस तरह से लिख देना, आपका आंसर सही होगा, ठीक है। तो ये थी अपनी एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन। इसमें काफी सारी चीजें देखो आपको सीखने को मिली होगी। कॉन्ग्रुएंट फिगर किन को बोलते हैं, सिमिलर फिगर किन को बोलते हैं, और जो बच्चे एवरेज या बिलो एवरेज है ना वो भी इस लेक्चर को, जो पहले तीन चार लेक्चर होंगे मैंने स्टार्टिंग में भी आपको बताया था, आसानी से समझ सकते हैं। और पेपर में जो दो तीन छोटे क्वेश्चन आएंगे एक एक नंबर वाले, वो आप आसानी से सोल्व कर सकते हो। तो जब जो लेक्चर सिर्फ जो है थोड़े मोर देन एवरेज या इंटेलिजेंट बच्चों के लिए होंगे, मैं खुद बता दूंगा कि इन लेक्चर्स को जो है ना सारे बच्चों को देखने की जरूरत नहीं है, लेकिन स्टार्टिंग के ये लेक्चर सारे बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें कुछ भी आपको प्रूव वगैरह नहीं करना और कुछ भी कोई फॉर्मूला वगैरह नहीं लगाना, सिर्फ जो बातें मैं बता रहा हूँ ना उनको सुनना है और उनको याद रखना है बस, और वो आप आसानी से याद रख सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, टेक केयर।